धोरण आठ, विग्णयान, प्रक्रण बार, घर्षण, फ्रिक्षिन, घर्षण, फ्रिक्षिन, तमी ट्राफिक सिग्नल पांसे कार के ट्रक ना ड्राइवर ने वाहन ने धीमू पाडता जोया हशे, तमे पन तमारी साइकल ने जरूर पड़े ब्रेक लगाडी ने धीमी कोई पढ़ वस्तु जारे बीजी वस्तुनी सपाटी पर गती करती होई, त्यारे बाहिया बढ़ लगाड़े अवगर धीमी पड़े छे, अने अंते स्थिर थाई जाई छे, चुँ तमे जमीन पर गती करता दड़ा ने थोड़ा समय पची स्थिर थाई जता जोयो नथी, क आ प्रक्रण माथी तमे आवा प्रश्णूना जवाब शोधी शक्षो, घर्शन बल, force of friction, प्रवरुत्ती बारपोइंट एक, तेबल पर पड़ेला पुस्तक ने धीमेथी धक्को मारो, तमे जोशो के थोड़ू अंतर कापी ने स्थिर थाई जाई छे, हवे पुस्तक ने विरुद दिशा माथी धक्को मारी ने आ प्रवरुत्ती नू पुनरावत्तन करो, चो पुस्तक आ वखते पन स्थेर थाई जाई छे, चो तमे वो शामाटे बने चे ते विचारी शको छो, चो आपने कई शक्ये के पुस्तक नी गतीनो विरुद करवा माटे तेना पर कोई कि बल लागतु Birds जो ये आ बलने घर्शन बल कहे छे तमें जोयू के जो तमें डाबी बाजूए बल लगाडो चो त्यारे घर्शन बल, जमनी बाजूए लागे छे जो तमे जम्नी बाजुए बल लगाडो छो, त्यारे घर्षन बल डाबी बाजुए लागे छे बन्ने किस्सावमा घर्षन बल पुस्तकनी गतीनो विरोध करे छे घर्षन बल हम्मेशा लगाडेला बलनो विरोध करे छे उपरनी प्रवृत्ती मा घर्षन बढ़ पुस्तकनी सपाटी अने टेबलनी सपाटी वच्चे लागे छे शू घर्षन बद्धीच सपाटियों माटे सर्खुं होय छे शू ते सपाटियोंना लिस्सापणा पर आधार राखे छे चालो, आपने जोईए घर्षन पर असर करतां परिबढो Factors Affecting Friction प्रवृत्ती 12.2 कोई इटनी फर्तेक दोरी बांधो विटालो, स्प्रेंग काटानी मदथी इटने खेंचो आ माटे तमारे बल लगाडवू पडशे जारे इट गती करवानी शरुवात करे त्यारे स्प्रेंग काटा परती अवलोकन नोंधो ते तमने इटनी सपाटी अने भोई तलिया वच्चे लागता घर्षन बढ़नू मुल्य आपे छे हवे इट पर पॉलिथीनन्यों टुकडो लपेटो त्ये वीटाळो अने आ प्रवृत्तीनु पुनरावर्तन करो शु तमे उप्पर्मी बन्ने प्रवृत्तियों मा स्प्रेंग काटाना अवलोकनों मा तफावत जोई शको छो आ तफावत माटेनों कारण शू होई शके हवे इटनी फरते शण नो टुकडो विन्टालीने आ प्रवृत्तीनु पुनरावर्तन करो तमे शु अवलोकन करो छो स्प्रेंग काटो स्प्रेंग बालेंस स्प्रेंग काटो ए वस्तू पर लागता बल नू मापन करतूं साधन छे ते एक स्प्रेंग कोईल गूचणानों बनेलू होय छे जे तैना पर बल लगाडवाथी खेंचाय छे स्प्रेंग नो खेंचान अंकित करेला मापक्रम पर सरकता दर्शक द्वारा मापी शकाय छे मापक्रमनों अवलोकन ए बल नो मुल्य आपे छे प्रवुत्ती 12.3 लिस्सा भोहें तळिया पर के टेबल पर एक धाल बनावो आ माटे तमें इट के पुस्तकों ना तेके राखेला लाकड़ाना पाटिया नो उप्योग करी शको धाल पर पैन वडे कोई बिंदू ए पर निशानी करो हवे एक पेंसिल सेल ने बिंदू ए थी नीचे गती करवादो स्थेर थता पहला ते टेबल पर कितली दूर जाये छे तिय अंतर नोंधो हवे टेबल पर कापड़नों टुकडो फैलावीने मुको कापड़ पर कर्षली न रहे तेनू ध्यान राखो फरिथी आ प्रवृत्ती नू पुनरावर्तन करो टेबल पर रेती नू पात्रों स्थर लगावीने आ प्रवृत्ती नू पुनरावर्तन करो अ समग्र प्रवृत्ती दर्म्यान ढाल एक सर्खो राखो तया किसामा कपाईलू अंतर उच्छामा उच्छू छे દરેક વખતે પેનસ્લ સેલ દવારા કપાયલું અંતર જુદુ જુદુ શા માટે છે शो सेल नी सपाटी नू लिसा पणू पण सेल द्वारा कपायला अंतर पर असर करे छे। हुँ पेंसिल सेल पर काज पेपर विंटाली न्या प्रवृत्ती करवानो प्रयत्न करेश। घर्शननो कारण संपर्क मा रहेली 2 सपाटियोंनू खर्बचणा पणू छे। लिसी लागती सपाटियों पर पण मोटा प्रमाणमा आविसुक्षम अन्यमित्ताओ होई छे। 2 सपाटियों पर रहेली अन्यमित्ताओ एटले के खर्बचणा पणू एक बिजामा भराई जाए छे। जियारे आपणे कोई सपाटिने खसेडवानो एटले के गती कराववानो प्रयत्न करिये छे। त्यारे आपणे आ जोडाण एटले के इंटरलोकिंग विरुद्ध बल लगाडवू पड़े छे। खर्बचडी सपाटियों पर वधारे प्रमाणमा अन्यमित्ताओ खांचाओ होई छे। तेथी जो सपाटी खर्बचडी होई तो घर्षण बल वधारे होई छे। आपणने ख्याल छे के बैस अपाटियों ना खर्बचडा भागोना जोडाण एटले के इंटरलोकिंग ने तारणे घर्षण लागे छे। सपश्ट छे के बैस अपाटियों ने बल पूर्वक दबाववामा आवे तो घर्षण बल वध शे। ज्यारे सादड़ी पर कोई व्यक्ति बैठेलों न होई, त्यारे अने बैठेलों होई, त्यारे सादड़ी एटले के चट्टाई में खेंचवाती तमें आ अनुभव करी शको छो। तमारा ए अनुभवने याद करों के जैमा तमें कोई भारे बौक्स ने एक जग्याती बीजी जग्याई खसेडियों हतूं। जो तमने आ प्रकारनों कोई अनुभव नो होई तो हवे आ प्रकारनों अनुभव करों। तमनी शूं सरण लागे छे, बॉक्स में स्थिर स्थिती मा थी गती मा लाव्वू के गतीमान बॉक्स ने तेज दिशामा गती चालू रखावी पदार्थ ने स्थिर स्थिती माती गती मा लाववा माटे जरुरी बल इस्थित घर्षन इटले के स्टाटिक फ्रिक्षन बल नू माप छे आना थे विप्रित जारे पदार्थ नी अचल जड़प्ती गती चालू राखवा माटे जरूरी बढ ए सरक्ता एटले के स्लाइडिंग फ्रिक्षन घर्षण नू माप छे जारे बॉक्स सरक्वानू शरू करे त्यारे तेनी सपाटी परना संपर्क बिंदुओने बीजी इतले गे बोई तल्यानी सपाटी ना संपर्क बिंदुओमा घुसी जवा माटे पूर्तो समय मलतो न थी तेथी सरक्तों घर्षण इस्थित घर्षण करता ओचू होई छे तेथी तमारा माटे पदार्थ ने स्थिर स्थिती माथी गतीमा लाववा करता गतीमान पदार्थ ने गती चालू राखवी सरल छे घर्षण एक जरूरी दूशण फ्रिक्षिन अन्नेसिसरी एविल हावे तमारा थोड़ा अनुभवो याद करो कोई काचनो ग्लास के कुलडी एटले के माटीनो घडो एबै माथी कौने पकड़ी राखू सरल छे धारो के काचना ग्लास नी बहारनी दिवाल चिकनी छे अथवा तेना पर रांधवाना तेलनू स्तर लागेलूं छे हवे तेने पकड़वूं सरल बन छे के मुश्केल बन छे जरा विचारो जो घर्शन न होय तो काचना ग्लास ने पकड़ी राखूं शक्य बन छे एई पन याद करो के भीना कादव वाला रस्ता पर के आरस मार्बलना भीना भोई तड़िया पर चालवूं केटलू मुश्केल छे शो तमें कोईज घर्शन न होय तो 40 शकवनी कल्पना करी शको छो जो घर्शन न होय तो तमें पैन के पैंसिल थी लखी शकता न थी ज़ारे तमारा शिक्षक ब्लैक बोड पर चोक थी लखे छे त्यारे तेनी रफ सपाटी चोक ना थोडा कणोंने उतारी दे छे जे ब्लैक बोड पर चोंटी जाए छे जो चोक ने बोड वच्चे घर्षन नहोत तो आवु बनी शकत जो कोईच घर्शन न होय तो कोई वस्तु गती शरू करी दे तो ते क्यारे रोकाशे नहीं। जो रस्ताने वाहनोंना टायरोंनी वच्चे घर्षन न होय, तो ते वाहनोंनी ना तो गती शरू थाई शके, ना तो तेमने रोकी शकाई, अने ना तो तेमनी गतीनी दिश्यामा फेर फार करी शकाई. दिवालमा खिल्ली न ठोकी शकाई, के टाईमा गांठ न बांधी शकाई, घर्षन वगर कोई इमारत न बांधी शकाई, आना ती विपरित घर्षन हानी कारक पण छे, घर्षनने कारणे वस्तुओ घसाई जाई चे, पची भले ते स्कुरू, बॉल बेरिंग, के बूट पलना तड़िया, सोल, केम न होई, तमे रेलवे स्टेशनों पर चालवाना ओबर ब्रिज पर घसाईला पगत्याओ जोया हशे, धर्षन थी उश्मा पण उत्पन ठई शके छे, थोड़ी मिनीटों सुधी पोतानी हत्यलियोंने जोर जोर थी एक बिजा साथे घसो, तमे के हशे के मिक्षरने थोड़ी मिनीट चलाववाने लिधे, तेनु जार गरम थई जाये छे, तमे एवा घणा उदाहरणों आपी शको छो, जेमा घर्षन द्वारा उश्मा उत्पन ठाये छे, हकी कतमा ज्यारे आपने कोई मशीन नों उप्यों करिये छिये, त्यारे उत्पन थती उश्माने कारणे थोड़ी घणी उर्जा वेडफाई जाये छे, नीचेना विभाग मां आपने घर्षन ओचूं करवाना उपायों विशे चर्चा करीशूं, घर्षननों वधारवों अने घटाडवों, Increasing and Reducing Friction, अगाउना विभाग मां तमें जोयूं के अमुग परिस्तितियों मां घर्षन इचनिया होई छे, चो तमें क्यारे ए वीचारियों छे, कि तमारा बूट चंपलना सोल खांचावाडा केम होई छे? बूट चंपलनी भोई तड़िया साथे वधारे सारी रिते पकड रहे, ते माटे आम करवामा आवे छे, जेती तमें सलामत रिते चाली शको छो, तेज रिते कार, रक अने बुल्डोजर ना टायरों पण खांचावाडा होई छे, जे ना थी रस्ता साथे तेमनी पकड घरशनमा वधारों करिये छिए, जे तमें साइकल चलावोँ छो, तो तेना ब्रेक पैड पैडाने स्पर्श करता न थी, परन्तु जे तमें ब्रेक लीवर ने दबावो छो, त्यारे आ पैड घरशनने कारणे पैडानी कोर एटले के रिम नी गती ने रोकी दे छे, अने प यूं हशे के कबड़ीना खिलाडियों पोताना हाथ पर माटी घसे छे, जेथी तेओ पोताना विरोधियों एटले के अपोनन्स ने वधारे सारी दिते पकड़ी शके, तसरत बाज जिमनास पोताना हाथ पर कोई बर्छट पदार्थ लगावी दे छे, जेथी घरशनमा उच्छू करवा इच्छिये छिये, क्यारम बोड पर तमें बारिक पावडर केम छाटो छो, तमने कदाच ए जणायू हशे के जारे तमें दर्वाजाना मिजाग्रामा तेलना थोडा टीपा नाखो छो, त्यारे दर्वाजो सर्णता थी हलन चलन करे छे, साइकल तथा मोट करना कारिगरो आ मशीनोंना गतिशील भागो नीवत चे ग्रीस लगाड़े छे, उपरना बद्धा किस्सावमा आपने कार्यक्षंता वधारवा माटे घर्शनने ओच्णू करिये छिये, ज्यारे तेल, ग्रीस, इगेरफाइट ने मशीननना गतिशील भागवत चे लगाड नथी, आरे ते अन्यमित्ताव, खर्बचडा पणानू एक बिजा साथे नू जोडान, इंटरलोकिंग, मोटा प्रमाण मा दूर थाई जाए छे, अने हालन चलन एटले के मूवमेंट सरण बनी जाए छे, घर्शन ओच्णू करता पदार्थोंने, उन्जन एटले के गोवच्ची हवाना स्तरनो उप्यो करवामा आवे छे, शुँ आपने सपाटियो पर पॉलिश करी ने कि वधारे मात्रामा उन्जण नो उप्यो करीने, घर्शनने घटाडीने शुन्य करी शकिये छि, घर्शन क्यारे पूरे-पूरु दूर करी शकातु नथी, कोई पन पुर्ण लिसी नथी होती, तेमा थोड़ी अनिय मित्ताओ एटले के खांचाओ हम्मेशा होय छे। पैडा घर्षण ओचुं करीदेचे, वील्स रिद्यूस फ्रिक्षिन। तामेश सूटकेस, अटाचीज, अन्य अन्य भारे सामान साथे पैडा एटलेगी रोलर्ज लगाडेला जोया हशे। आवा सामानने कोई नानू बाड़क पण आसानी थी खेंची शके छे। आवों केम थाई छे। चालों आपने जोईए। प्रवुत्ती बार पोईंट 4. नडाकार आकारनी थोड़ी पैंसिल लो। तेमने टेबल पर एक बिजाने समानतर मुको। तेमना उपर कोई जाडूं पुस्तक मुको। हवasia पुस्तकने धको मारो। तमे जो शों के पुस्तक गतीना अववाथी बध्धीच पैंसिल गबड़े छे। शू तमे एवों अनूभव करो छो कि पुस्तकने सरकाववा करता आवीरिते गती कराववानू सरण छे। શું તમને લાગે છે કે પુસ્તકની ગતી દરમ્યાન અવરોત ઓછો થઈ ગયો છે શુતમે ભારે મશીનોને તેમની નીચે લાકડાનો નળાકાર લોગ રાખી ને એક સ્થાન્થી બીજાસ્થાન્સુદી લઈજતા જોયો છે જ્યારે એક વસ્તુ કોઈ બીજી વસ્તુની સપાટી પર ગબડે છે ત્યારે તેની ગતિને સરળ હોય છે આજ કારણ છે કે પઈડા લગાવેલા સામાન ખેચવા સગવળ ભર્યા હોય છે છું હવે તમે એ કરતાં ઓછું હોય છે તેથી મોટા ભાગના મશીનોમાં સલાઇડીંને બોલ બેરિંના ઉપયોગ દવારા બદલવામાં એટલેકે રીપલેસ કરવામાં આવે છે છતના પંખાઓ અને સાઈકલોમાં ધરી એક્સલ અને કેંદ્ર હબની વચી બોલ્બેરીંને ઉપયોગ આના સામાન્ય ઉદાહરણો છે તરલ ઘર્શણ ફ્લુઈટ ફ્રિક્શન તમે જાણો છો કે હવા ઘણી હલ્કી અને પાતોળી હોય છે છતા તેમા પસારથઈને ગતી કર્તી વસથુઓ પર હવા હવાયોનું સામાન્ય નામ તરલ છે આથી આપણે કઈ શકીએ કે તરલ તેમા પસારથઈ ને ગતી કરતી વસ્તુઓ પર ઘરશણ બળ લગાડે છે તરલો દ્વારા લગાડવામાં આવતા ઘરશણ બળને ઘસડાવું ડ્રાક પણ કહે છે કોઈ તુઓ કોઈ તરલમાં થઈને ગતી કરે છે ત્યારે તેમણે તેમના પર લાગતા ઘરશણ બળને સમતોલી ને પાર એટલ તેની કોને આ વિશીષ્ટ આકારો વિશે ક્યાંથી સંકેટ એટલે કે હીન્ટ પ્રાપત થાય છે ખુદ્રતી પક્ષીઓને માચ્લીઓ દરેક વખતે તરલમાં ગતી કરતા હોય છે તેમના શરિવનો વિકાસ એરિતે થયો હશે આકાર અને કોઈ પક્ષીના આકારમાં કોઈ સમાનતા જોવા મળે છે હકી કતમાં બધા વાહનોની આકારની રચના એટલે કી ડિજાઈન એરિતે કરવામાં આવે છે એ તરલ ઘરશણ ઘટી જાય